नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त जय कुमार, जो आपके अपने चैनल नो YOUR STOCKS में आपका स्वागत करता है। फ्रेंड्स, अभी हम बात करने जा रहे हैं devyani international limited के बारे में, क्योंकि देवयानी ने अपने दिसंबर क्वार्टर के रिजल्ट को प्रेजेंट किया है। फ्रेंड्स, जैसा कि आपने इनके बहुत सारे ऐसे ब्रांड हैं जिसे कभी ना कभी आपने कहीं देखा होगा या फिर अवश्य ही आपने यूज किया होगा। आपके सामने इस कंपनी के ये ब्रांड लगे हुए हैं, इसमें से कोई एक ब्रांड आपने कहीं ना कहीं अवश्य देखा होगा या फिर यूज किया होगा, जैसे कि KFC, Pizza Hut, Costa Coffee, उसके बाद वैंगो। इसके अलावा भी और भी इनके प्रोडक्ट हैं जो मार्केट में रन कर रहे हैं। तो देखना है कि ये कंपनी इस बार किस तरह के रिजल्ट को प्रेजेंट किया है। तो फ्रेंड्स, देवयानी इंटरनेशनल का जो यहाँ पे डेटा लगा हुआ है ये कंसोलिडेटेड है और ये जो फिगर हैं ये इन मिलियंस में है, लेकिन इसे हम करोड़ में कन्वर्ट करके आपके सामने प्रेजेंट करेंगे ताकि आपको समझने में आसानी होगी। फ्रेंड्स, देवयानी के द्वारा जो टोटल इनकम पोस्ट किया गया है रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन से और अदर इनकम से, वो सात सौ अंठानवे करोड़ छः लाख पचास हज़ार का, जबकि पिछले क्वार्टर में इनका जो टोटल इनकम था वो सात सौ इक्यावन करोड़ नौ लाख छत्तीस हज़ार का, जबकि पिछले दिसंबर क्वार्टर में इनका जो टोटल इनकम था वो छः सौ अट्ठाईस करोड़ तीन लाख अट्ठारह हज़ार का। तो फ्रेंड्स, अगर आप कंपेरिजन करेंगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो इनका जो इनकम है वो इंक्रीज यहाँ किया है। वहीं अगर ईयरली वाइज भी कंपेरिजन करेंगे तो भी इनका जो टोटल इनकम है उसमें शानदार उछाल देखने को मिला है। इसके अलावा अगर देवयानी के एक्सपेंसेस की बात करेंगे तो इस कंपनी के द्वारा जो टोटल एक्सपेंस इस क्वार्टर में पोस्ट किया गया है वो 725 करोड़ 1 लाख का, जबकि पिछले क्वार्टर में इन्होंने टोटल एक्सपेंस पोस्ट किया था वो 618 करोड़ 8 लाख अट्ठासी हज़ार का, जबकि पिछले ईयर दिसंबर क्वार्टर में इस कंपनी ने जो अपना टोटल एक्सपेंस पोस्ट किया था वो 561 करोड़ 9 लाख निन्यानवे हज़ार का। तो फ्रेंड्स, इनका जो एक्सपेंस है वो क्वार्टर वाइज भी इंक्रीज़ किया है और ईयरली वाइज भी इनका एक्सपेंस इंक्रीज किया है और इसके अच्छे परिणाम भी देखने को मिले हैं। इनका जो इनकम है उसमें इंक्रीजमेंट देखने को मिली है। इसके अलावा अगर इसके नेट प्रॉफिट की बात करेंगे तो फ्रेंड्स, इस कंपनी को जो इस बार शुद्ध लाभ हुआ है, it means net profit हुई है इकहत्तर करोड़ अड़तीस हज़ार का, जबकि पिछले क्वार्टर में छप्पन करोड़ आठ लाख पैंतीस हज़ार का, जबकि पिछले दिसंबर क्वार्टर में देवयानी इंटरनेशनल ने जो अपना नेट प्रॉफिट में शुद्ध लाभ पोस्ट किया था वो पैंसठ करोड़ नौ लाख निन्यानवे हज़ार का। तो फ्रेंड्स, अगर आप कंपेरिजन करेंगे क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो बहुत ही शानदार उछाल इनके नेट प्रॉफिट में, इट में शुद्ध लाभ में देखने को मिला है। और अगर ईयरली वाइज भी देखेंगे तो भी इनका जो नेट प्रॉफिट है, इट में शुद्ध लाभ है, वो बहुत ही शानदार उछलते हुए दिखा है। तो इसके परिणाम इसके अर्निंग पर शेयर पे भी देखने को अवश्य मिलेंगे। इस क्वार्टर में इनका अर्निंग पर शेयर उनसठ पैसा है, पिछले क्वार्टर में उनचास पैसा था, जबकि पिछले दिसंबर क्वार्टर में इनका ईपीएस बावन पैसे का था। तो फ्रेंड, इनका अगर नेट प्रॉफिट इंक्रीज किया है तो इनका ईपीएस भी इंक्रीज किया है और इसके परिणाम इसके जो शेयर प्राइस है उस पर भी जल्द ही देखने को मिल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। आपका दिन शुभ हो।